दोस्तों स्वागत है आपका फिर से एक नए कंपैरिजन वीडियो में और इस वीडियो में कंपेयर करने वाला हूँ Realme 12 Pro versus Moto Edge 40 Neo। इन दोनों फ़ोन को मैं कंपेयर करने वाला हूँ और इस वीडियो के लास्ट तक आपको पता चलेगा कि यार कौन सा फ़ोन आपको इन दोनों में से बाय करना चाहिए और कौन सा फ़ोन वैल्यू फॉर मनी हो सकता है। तो वीडियो को लास्ट तक देखें, कोई पार्ट स्किप मत करना। मैं हूँ वसीम और आप देख रहे हैं influencer Waseem यूट्यूब चैनल। बात करेंगे सबसे पहले इन दोनों के display से। तो realme 12 Pro में आपको three D curve F H D plus AMOLED display मिलता है जो कि वन ट्वेंटी हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट को सपोर्ट करता है। नाइन फिफ्टी निट्स पीक ब्राइटनेस मिल जाती है, साइज सिक्स पॉइंट सेवन इंचेस है। moto edge 40 Neo की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर भी आपको three D curve POLED display मिलता है जो सिक्स पॉइंट फाइव फाइव इंचेस में है, फोर जीरो टू पी पी आई पर बेस्ड है, वन फोर्टी फोर हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है, थर्टीन हंड्रेड निट्स पीक ब्राइटनेस मिल जाती है, एच डी आर टेन प्लस का सपोर्ट है। अब आपको चाहिए एक better display best content watching के लिए, तो यार देखिए मैं रिकमेंड करूंगा moto edge 40 Neo। Display में बेस्ट है, ये विनर है, थ्री डी कर्व भी है और काफ़ी अच्छी क्वालिटी का इसका display है। तो बेस्ट और विनर जो है वो moto edge 40 Neo है। बात करूं अगर मैं यहाँ पर देखिए कैमरा की, तो कैमरा जो फिफ्टी एम पी में आपको मिलता है, मतलब realme 12 Pro में एट एम पी में अल्ट्रा वाइड कैमरा मिल जाता है, थर्टी टू एम पी में टेलीफोटो लेंस मिल जाता है। इस तरह से ये ट्रिपल रियर सेटअप होते हैं और ट्वेंटी एक्स डिजिटल जूम के साथ है ये। ओ I S का सपोर्ट भी इसमें आपको मिलता है। फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग विद थर्टी एफ पी एस आप यहाँ से कर सकते हो realme 12 Pro से। moto edge 40 Neo में आपको डुअल रियर सेटअप मिलता है, फिफ्टी एम पी में मेन कैमरा मिल जाता है, थर्टीन एम पी में अल्ट्रा वाइड कैमरा मिल जाता है, फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग विद थर्टी एफ पी एस आप कर सकते हो, ओ I S का सपोर्ट भी इसमें आपको मिलेगा। तो इस तरह से ये हो जाते हैं दोनों के कैमरा। आपको चाहिए एक बेटर कैमरा, तो देखिए यार जो कैमरा है वैसे तो दोनों ही अच्छे हैं, लेकिन मैं रिकमेंड करूंगा realme 12 Pro जो कि अपडेटेड और अच्छा कैमरा है, बेस्ट कैमरा है। आप यहां से अच्छी डिटेल में फोटोज़ या फिर वीडियोस कैप्चर कर सकते हो, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। तो इस तरह से ये हो जाते हैं। और बात करूँगा मैं देखिए फ्रंट कैमरा की, तो फ्रंट कैमरा जो है वो सिक्सटीन एम पी में आपको मिलता है realme 12 Pro में। फुल एच डी वीडियो रिकॉर्ड आप यहाँ से भी कर सकते हो with thirty F P S. Moto Edge 40 Neo की अगर मैं बात करूँ तो वो थर्टी टू एम पी में यहाँ पर कैमरा मिलता है, फुल एच डी वीडियो रिकॉर्ड आप यहाँ से कर सकते हो फ्रंट कैमरा से भी। तो यार जो फ्रंट कैमरा है ना वो moto edge 40 Neo का थोड़ा ज़्यादा अच्छा है, क्लियर एंड अच्छी सेल्फी आप यहाँ से ले सकते हो, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं आएगी। जबकि realme 12 Pro का भी अच्छा है, लेकिन जो फ्रंट कैमरा में बिना रहना वो moto edge 40 Neo है। बात करूँ अगर मैं यहाँ पर देखिए चिपसेट की, तो चिपसेट जो है वो realme 12 Pro में Qualcomm Snapdragon six Gen one मिलता है और ये जो चिपसेट है ना वो काफ़ी ज़्यादा कम डिवाइसेस में देखने को मिल रहा है अभी। फोर एन एम पर बेस्ड है ये, ऑक्टा कोर सी पी यू के साथ आता है और एंड्रॉइड 14 इसमें आपको मिलेगा, Realme U I five point zero. Moto Edge 40 Neo में जो चिपसेट है वो मीडियाटेक डायमेंसिटी सेवेंटी थर्टी है और सिक्स एन एम पर बेस्ड है ये। तो सेवेंटी थर्टी जो चिपसेट है ना वो भी अच्छा है वैसे गेमिंग के लिए। ओ एस इसमें एंड्रॉइड 13 मिलेगा। तो आपको चाहिए एक बेटर गेमिंग smartphone, तो मैं रिकमेंड करूंगा यहाँ पर realme 12 Pro, ये आपको अच्छी गेमिंग करवा देगा moto edge 40 Neo के कंपैरिजन में। तो realme 12 Pro जो है वो विनर है, बेस्ट है गेमिंग के लिए। बात करूँ अगर मैं यहाँ पर देखिए Battery की, तो Battery आपको पाँच हज़ार एम एच का मिलता है सिक्सटी सेवन वोल्ट की फास्ट चार्जिंग के साथ realme 12 Pro में। moto edge 40 Neo की मैं बात करूँ तो इसमें पाँच हज़ार एम एच का Battery मिल जाता है, सिक्सटी एट वोल्ट की फास्ट चार्जिंग मिल जाती है।
तो एन एफ सी आपको जो है वो मिल जाती है moto edge 40 Neo में, जबकि realme 12 Pro में नहीं मिलती है। तो इस तरह से ये हो जाते हैं। और स्टीरियो स्पीकर्स आपको दोनों ही फ़ोन में मिलेंगे, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। U F S three point one मिलेगा, जबकि U F S two point two जो है moto edge 40 Neo में मिल जाएगा। 3.1 जो है वो realme 12 Pro में है। तो इस तरह से मैंने आपको काफ़ी डिटेल में बताया है कि यार कौन सा फ़ोन आपको इन दोनों में से बाय करना चाहिए, कंटेंट वॉचिंग के लिए, कैमरा के लिए, सेल्फी के लिए और Battery में। तो मैंने काफ़ी अच्छे से डिटेल में बता दिया है। अभी भी आपका कोई कन्फ्यूज़न है तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं। और अब आप यार काफ़ी लोग ये कमेंट्स करते हो कि अब इन दोनों में से मैं कैमरा के लिए कौन सा फ़ोन बाय करूं, तो यार मैंने डिटेल में अच्छे से बता दिया है, तो फिर से वो आप जो है कमेंट्स करते हो तो फिर अच्छा नहीं रहता, इसलिए कमेंट्स करो तो ऐसा करिए जिससे कि जो मैंने वीडियो में बताया नहीं हो, राइट। तो इस तरह से आप कमेंट्स कर सकते हो, आपको कोई भी क्वेश्चन या क्वेरी है तो। बाकी मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.